आज आप कहीं भी देखिए, चाहे सड़कों में हो, मोहल्ले में हो, सड़क के किनारे हो, रेलवे ट्रैक के किनारे हो, या चौराहे के पास हो, मैदान हो, जहाँ भी आप देखें, कूड़ा कूड़ा कूड़ा, हर जगह कूड़ा ही कूड़ा आपको नजर आएगा। कूड़े कचरे का भरमार। क्या यही 21वीं शताब्दी हमें देने की कोशिश कर रहा है? कूड़ा? जी हाँ, आपने देखा होगा आजकल विशेष गाड़ियाँ भी चलने लगी है, कूड़े कचरे की गाड़ी जो आपके कूड़े कचरे को भर के ले जाता है और बड़े बड़े ढेर सारे गड्ढे खोदे हैं जहाँ भरा रहता है कूड़ा। भाई 20-25 साल पहले तो ऐसा ज़्यादा नहीं था। हाँ, कचरे होते हैं, ऐसी बात नहीं, लेकिन आज तो बस हर जगह कचरा ही कचरा आपको नजर आएगा। हम लोग जो परिवार में रहते हैं, घर में रहते हैं, बस अपने घर की सफाई करते हैं और जा कर के कूड़ा कहाँ डाल देते हैं, बस बिल्कुल हमारे जो क्षेत्र है उससे थोड़ा बाहर, बस। आप कोई फिसले खराब हो, बीमारी हो, कोई मतलब नहीं, हमारा घर साफ हो चारों तरफ, बस कूड़ा कहीं भी डाल दो। कभी-कभी ऐसा होता है, है ना, हमारे जीवनों में। शायद आप ना करते हो, जो अच्छी बात है, लेकिन जिस प्रकार से हम अपने घर की सफाई करते हैं, क्या हम अपने समाज की भी सफाई करते हैं? कूड़ा सही जगह पर डालते हैं? देखिए, कूड़े का एक सबसे बड़ा कारण ये भी है कि आजकल हर चीज़ पैक रूप में आती है, पैकेट के रूप में, है ना। पहले तो हर चीज़ खुली मिलती थी, अब क्या है, प्लास्टिक। प्लास्टिक का ऐसा बोलबाला है कि आ, आपको अगर थोड़ी सी भी कुछ चीज़ लेनी है, टॉफ़ी लेना है, ड्रिंक्स लेना है, आ, खाने पीने का सामान लेना है कहीं, और अगर आप कहीं से ऑर्डर कर रहे हैं ऑनलाइन शॉपिंग, तो उन लोग भी पूरा पक्का ऐसा पैक करके भेजते हैं और जो अंदर थोड़ा सामान है उसको करके फिर हम निकाल के क्या करते हैं, उसको फेंक देते हैं, बड़े बड़े पैकेट्स। ये कूड़ा एकदम से बढ़ गया, बाढ़ सी आ गई है कूड़े कचरे की। तो आप और हम इसके बारे में क्या कर रहे हैं? कूड़ा जो है न सिर्फ वो बीमारी फैलाता है, लेकिन हमारे समाज के लिए बहुत एक गंदा दृश्य। अब देखिए ना, हमारे भारतवर्ष में लोग बाहर से आते हैं, हमारे ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत सुंदर हैं, देखने लायक हैं, और इस प्रकार की चीज़ें तो बाहर के जब लोग आते हैं हमारे देश में विज़िट करने के लिए, टूरिज़्म के लिए, तो इस कूड़े के ढेर को देख करके क्या कहते होंगे? हालांकि हमारे प्रधानमंत्री जी ने ज़रूर इसके बारे में ड्राइव किया है कि भाई स्वच्छ भारत और हमें करना है, बहुत अच्छी बात है और कई रीति से थोड़ा साफ भी हुआ है, लेकिन फिर भी हमारे अंदर ऐसी आदत सी पड़ गई है कि हम कूड़ा, अपना कूड़ा जो है बाहर जा कर के फेंक देते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आपके डायग्राम है, ढेर सारे कूड़े, उसके ऊपर मक्खियां भिन भिन आ रही हैं, हैं कई प्रकार की बीमारियां और उल्टे सीधे कीड़े मकोड़े आ रहे हैं। ये बहुत ही खतरनाक है हमारे परिवार के लिए, हमारे समाज के लिए। कूड़ा कूड़ा कूड़ा। अब इसमें आपके और मेरी जिम्मेदारी पड़ती है कि हम किस प्रकार से इस कूड़े को एक प्रॉपर बैग में या किसी चीज़ में डाल करके उस जगह पर छोड़े जहाँ पर कूड़े वाले आते हैं और गाड़ी में भर कर ले जाते हैं। तो एक तो हम ये बात सीख सकते हैं एक विश्वासी होने के नाते। अब आप सोच रहे होंगे भाई ये कूड़े के पीछे क्यों पड़े हुए आज? हाँ, उसका कारण है क्योंकि एक समस्या है, पीछे पड़े का मतलब ये समस्या है और इस समस्या को आप और मैं ही सॉल्व कर सकते हैं, कोई बाहर का व्यक्ति आकर के नहीं करेगा। हमारी अपनी जिम्मेदारी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसको हमें करना है। खैर ये तो हो गई कूड़े की बात, लेकिन इससे भी भयंकर एक कूड़ा है जो हमारे पूरे व्यक्तित्व को नाश कर सकता है। जी हाँ, और वो कूड़ा जो है हमारे दिमाग में, क्या हमारे दिमाग में, मन में कहीं ऐसे कूड़ा करकट तो नहीं है, हैं? कूड़ा कचरा तो नहीं भरा हुआ है ये हमारे दिमाग में? जैसे कि आप यहाँ डायग्राम में देख रहे हैं कि बाईं तरफ एक व्यक्ति है, उसके दिमाग के ऊपर एक प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया, भाई क्या भरा है, क्या भरा है? और दाईं तरफ अगर आप देखें छोटा सा पिक्चर, उसमें लग रहा है कि कुछ लोग उस <laughs> उस व्यक्ति के दिमाग से कूड़ा करकट उठा के फेंक रहे हैं। आप समझ गए होंगे कि हमारा मन, हमारा दिमाग, हमारा मस्तिष्क भी कभी-कभी कूड़े से भर जाता है यदि हम उसको भरने की आज्ञा दें। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए बाइबल भी कुछ इसी के बारे में बताती, मैं आपके लिए पढ़ूंगा जो मन की बात है, जो जो कूड़ा करकट हमारे दिमाग में रहता है, मैं आपके लिए पढ़ूंगा मत्ती रचित सुसमाचार और उसका पंद्रवां अध्याय, मत्ती उसका पंद्रवां अध्याय और उसका अठारह पद से मैं आगे पढ़ूंगा। देखिए परमेश्वर का वचन बहुत साफ रीति से कहता है कि किस प्रकार का कूड़ा हमारे मन में आ सकता है। जी हाँ, सुनिए, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं यहां पर, पर जो कुछ मुंह से निकलता है वह मन से निकलता है। वही मन है ना, मस्तिष्क, दिमाग, वो मन से निकलता है और वही मनुष्य को अशुद्ध करता है। क्योंकि बुरे विचार, हत्या, परस्त्रीगमन, व्यभिचार, चोरी, झूठी गवाही और निंदा मन ही से निकलती हैं, यही है जो मनुष्य को अशुद्ध करती है। परंतु हाथ बिना धोए भोजन करना मनुष्य को अशुद्ध नहीं करता। तो यहाँ पर हमारे प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मन है जो, उसमें आप क्या क्या भर के रखते हैं। और यदि हम बुरे विचार रखें, जैसे कि यहाँ पर लिस्ट में आपके सामने दिया गया है, ये जो कूड़ा करकट <laughs> कूड़ा कचरा जो है, जो मन से निकलता है, क्या है? अशुद्ध विचार, बुरे विचार, हत्या, पर स्त्री का मन, व्यभिचार, चोरी, झूठी गवाही, धंधा, मतलब हर प्रकार की चीजें। ये कूड़ा करकट है। हमारे आत्मिक जीवन के लिए क्या है? कूड़ा करकट है। और ये हमें बीमार कर देगा आत्मिक रीति से। जिस प्रकार से कूड़े करकट के ऊपर मक्खियाँ भिनभिनाती रहती हैं और बीमारियों का कारण बन सकती है, उसी प्रकार ये विचार, इस प्रकार के विचार जब हमारे मन में भरे रहते हैं तो भाई साहब हमारे हमारे आत्मिक जीवन को क्या करेगा? नष्ट कर देगा, बीमार लग देगा। और एक देखते हैं कि हम परमेश्वर से दूर चले जाते हैं। अब ये कूड़ा करकट आता कैसे है भाई? वो डिपेंड करता है कि हम उसमें क्या डालते हैं, हम टीवी में क्या देखते हैं, मोबाइल में क्या देखते हैं। अश्लीलता एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, कूड़ा करकट है कि नहीं? नंगे चित्र कूड़ा करकट, मन में घमंड कूड़ा करकट है, और उल्टे सीधे विचार जो आते हैं इंटरनेट के द्वारा या दूसरे और चीज़ों के द्वारा जो हम सोचते हैं, ये क्या करते हैं? हमारे मन को तहस नहस करते हैं और उल्टे सीधे विचार हमारे दिमाग में आने लगते हैं। ये है कचरा, कूड़ा। और इसको क्या करना है? इसको साफ करने की बहुत बहुत ज़रूरत है। जी हाँ, गार्बेज जिसे हम कहते हैं ना, गार्बेज, इसे साफ करने की ज़रूरत है। अब साफ कैसे होगा? वेल, पहले तो हमें प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन देना है। हमारी आशा है कि आपने दिया होगा, लेकिन फिर भी विश्वासी के जीवन में कभी-कभी ये कूड़ा करकट आ सकता है। मेरे जीवन में आया था, हाँ आता है। तो हमें क्या करना है? इस कूड़े करकट को सा, से साफ रखने के लिए हमें अपने दिमाग में क्या करना है? परमेश्वर का वचन भरना है। हाँ, परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में आ, भरना है। अब जैसे कि लिखा हुआ है भजन संहिता 119, मैं आपके लिए पढ़ूंगा भजन संहिता उसका 119, ठीक है, और उसका 9 और 10 पद, नहीं 9-10 पद तो नहीं, 10 और 11 पद हम देखेंगे। देखिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। मैं पूरे मन से तेरी खोज में लगा हूं, मुझे तेरी आज्ञाओं की बाट से भटकने देना, भटकने ना दे।
मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में, अपने मन में, अपने व्यक्तित्व में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप ना करूँ। तो जब हम परमेश्वर का वचन अपने मन में, अपने मस्तिष्क में, अपने दिमाग में, अपने व्यक्तित्व में भरते हैं, वचन को पढ़ते हैं, बाइबल को पढ़ते हैं, उस पर मनन करते हैं और उसके अनुसार चलते हैं, तो हमारा मन कैसा होता है? साफ रहता है। कूड़ा करकट नहीं, जैसे साबुन होता है ना, क्या करते हैं जब कपड़े गंदे हो जाते हैं तो क्या करते हैं हम लोग? भाई साबुन इस्तेमाल करते हैं, हैं अच्छे से अच्छा साबुन ला करके, ताकि वो कपड़ा कैसे रहे, साफ रहे। इसी रीति से आत्मिक जीवन के लिए हमारा मस्तिष्क साफ करने के लिए परमेश्वर का वचन ही बहुत जरूरी है। एक और पद मैं इसी से संबंध में पढ़ूंगा और वो पाया जाता है कुलुस्सियों की पत्री उसका तीन अध्याय और सोलह पद। कुलुस्सियों की पत्री बाइबल में जो नए नियम में हम देखते हैं उसका सोलहवां पद। मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो और सिद्ध ज्ञान सहित एक दूसरे को सिखाओ, चिताओ और अपने अपने मन में कृतज्ञता के साथ परमेश्वर के लिए भजन और स्तुति गान और आत्मिक गीत गाया करो। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है मित्रों? लिखा हुआ है वचन को अपने जीवन में, बाइबल को अपने जीवन में, परमेश्वर के वचन को अपने जीवन में, मस्तिष्क में भर दे, ताकि वो जो कूड़ा करकट है ना, उल्टे सीधे विचार, वो नहीं आएंगे। इसलिए यहां जैसे आप देख रहे हैं, ये हमें साफ करना है हमारे दिमाग को। जैसे यहां पर इन लोग क्या कर रहे हैं, <laughs> चीजें लेकर के निकाल रहे हैं, उसके दिमाग को साफ सफाई कर रहे हैं। और साफ सफाई करके क्या भरना है? परमेश्वर का वचन, पवित्र आत्मा की अगुवाई से परमेश्वर के वचन को हमें क्या करना है? भरना है। तभी तो बात बनती है ना। परमेश्वर के वचन में तो यही बात यहां पर लिखी हुई है। तो ये चीज आपको और मुझको करना है ताकि हम आ, आ, हमारा मन कैसा रहे? साफ रहे, शुद्ध रहे, पवित्र रहे। जी हाँ, मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो और सिद्ध ज्ञान एक दूसरे, सिद्ध ज्ञान से एक दूसरे को सिखाओ और चिताओ। एक और पद इसी से संबंधित मैं आपके सामने पढ़ना मांगता हूं। पाया जाता है दूसरा तिमोथी और उसका तीन अध्याय और उसका सोलह और सत्रह पद। संपूर्ण बाइबल, पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है और उपदेश और समझाने और सुधारने और धार्मिकता की शिक्षा के लिए क्या है? लाभदायक है, ताकि, ताकि, है ना, वो रिजल्ट है, ताकि परमेश्वर का जन क्या बन जाए? सिद्ध बन जाए। आप सिद्ध बन जाए, मैं सिद्ध बन जाऊँ और हम परफेक्शन की ओर बढ़ते चले जाए, ताकि परमेश्वर का जन सिद्ध बने और हर एक भले काम के लिए तत्पर हो जाए, तैयार रहे। ये उल्टे सीधे विचार, हाँ, कूड़ा करकट निकाल फेंकना है। हाँ, जैसे कि हम अपने घर को साफ करते हैं ना और कूड़ा बाहर फेंकते हैं, लेकिन कूड़ा बाहर एक जगह पर फेंकना है ताकि कूड़ा वाला जब आएगी गाड़ी तो उसको सही रूप से वहां पर ले जाएगा। उसी प्रकार से हमारे मन को भी सफाई करना है, उसकी सफाई करना है परमेश्वर के वचन के द्वारा। जितना भर, भरेंगे वचन को अपने मन में, उतना क्या होगा, सफाई होगी। अच्छा, एक और बात, बहुत इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर लिखी हुई है जो मैं आपके सामने रखना मांगता हूं, और वो पाया जाता है फिलिपियों की पत्री में। हाँ, फिलिपियों की पत्री में पौलुस लिखता है यहाँ पर, फिलिपियों और उसका तीन अध्याय और आठ पद, तीन अध्याय और उसका आठ पद। अब इसका जो संदर्भ है मैं इसको इस प्रकार से बताना मांगता हूं। जो पौलुस है ना, पौलुस, प्रेरित पौलुस, जो परमेश्वर का जन भक्त था, जिसने ज्यादातर पत्रियां लिखी हैं, वो बहुत बड़ा व्यक्ति था, बहुत लर्नेड व्यक्ति था, एजुकेटेड था, बड़ी शिक्षा दीक्षा उसको मिली थी, और वो यहूदियों का यहूदी था एक प्रकार से, हैं। और जहां तक चर्च को सताने वाली बात करें तो सताने में नंबर एक, मतलब प्रभु में आने से पहले वो प्रभु के लोगों को बहुत सताता था और जगह जगह जाकर के बंदीगृह में डालता था। लेकिन प्रभु को प्राप्त करने के बाद वो सब छोड़ दिया। उसका एजुकेशन, उसका बोलने का तरीका, उसका सब कुछ बहुत बढ़िया था। लेकिन क्या है, उसने बोला ये सब बातें मेरे लिए क्या हैं, लाभ की थी, लेकिन उनको मैंने कूड़ा समझ लिया है। क्या समझ लिया? कूड़ा। सुनिए ना, परमेश्वर का वचन क्या कहता है, फिलिपियों उसका तीन अध्याय सात और आठ पद। परंतु जो जो बातें, परंतु जो जो बातें मेरे लाभ की थी, उन्हीं को मैंने मसीह के कारण हानि समझ लिया है। वरन मैं अपने प्रभु मसीह यीशु की पहचान की उत्तमता के कारण सब बातों को हानि समझता हूं। कौन सी वाली? उसका एजुकेशन है, उसका जो भी उसके जीवन में सकारात्मक चीजें जो थी, वो सब वो हानि समझा। क्यों? जिसके कारण मैंने सब कुछ वस्तुओं की हानि उठाई और उन्हें कूड़ा समझता हूं। अब देखिए, उन्हें क्या समझता हूं? कूड़ा समझता हूं, ताकि मैं मसीह प्रभु को प्राप्त करूं।
जो भी उसमें अच्छाइयाँ पाई जाती थी, उसने लिखा हुआ यहाँ पर, ये था, मैं वो था, अरे बात मैं बड़ा भारी वो था, ये था। मतलब आप पढ़ेंगे अगर आप फिलिपियों की पत्री तीन अध्याय में तो आपको पता पड़ेगा। उसने कहा ये सब मेरे लिए क्या है? कूड़ा है। क्योंकि उसके लिए एक ही चीज दिमाग में थी, प्रभु यीशु मसीह। प्रभु यीशु मसीह की सामर्थ्य को, प्रभु यीशु मसीह के दुख को, प्रभु यीशु मसीह के जीवन को अपने जीवन में वो ढालना माँगता था। और यही बात यहाँ पर उसने लिखा हुआ है, आठवां पद, वरन मैं अपने मसीह प्रभु यीशु की पहचान की उत्तमता के कारण सब बातों को हानि समझता हूँ, जिसके कारण मैंने सब वस्तुओं की हानि उठाई और उन्हें कूड़ा समझता हूँ, कूड़ा करकट, गार्बेज समझता हूँ, ताकि मैं किसको प्राप्त करूँ? मसीह को प्राप्त करूँ। उसका एक ही ध्यान था, एक ही लक्ष्य था, एक ही गोल था कि वो प्रभु, प्रभु यीशु मसीह को और अधिकतम, अधिकता से पा, पाया जाए। कितनी बड़ी बात वहाँ पर लिखा हुआ है। मेरे प्रियो, ये हमारे लिए और आपके लिए बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि हम प्रभु यीशु मसीह को प्राप्त करें, परमेश्वर के वचन को अपने दिमाग में रखें, पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से अपना जीवन चलाएँ। ये सकारात्मक चीजें हमारे जीवनों में आ जाती हैं। और इसलिए मेरे प्रियो, बहुत ज़रूरी है कि हम जो आत्मिक रीति से जो कूड़ा करकट भरा हुआ है ना, बुरे विचार, घमंड, हाँ, जलन, ये क्या है? कूड़ा करकट है ये। अपना एजुकेशन, अरे मैं तो ये हूँ, मेरे बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। अरे साहब, ये परमेश्वर की दृष्टि में सब कूड़ा करकट है। हमें प्रभु के लिए सब कुछ त्यागने की भी जरूरत है। जी हाँ, अगर मौका है। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि एजुकेशन खराब है, नहीं, बहुत अच्छी बात है, टेक्निकल नॉलेज बहुत अच्छी बात है, अच्छा घर हो अच्छी बात है, लेकिन अगर हम सोचें कि बस इसी के लिए मैं जीता हूँ या इसी के लिए मैं जीती हूँ, तो वो कूड़ा करकट है। आपके जीवन का लक्ष्य, हमारे जीवन का लक्ष्य, ये सब बातें नहीं, ये सेकेंडरी बातें हैं, ये प्राथमिकता नहीं। प्राथमिकता हमारी और आपकी है प्रभु यीशु मसीह। और वो हमें न सिर्फ इस जीवन में अगुवाई करेंगे, आने वाले जीवन में भी हम हमेशा उनके साथ लगातार लगे रहेंगे। सुप्रियो, आज हमने देखा कि उदाहरण के रूप में हमने देखा कि कैसे कूड़ा करकट कचरा जो है वो हमारे घर से साफ हो सड़कें साफ हो, हम उसमें सहायता करें कि कूड़ा करकट उधर इधर उधर ना फेंके, लेकिन सही जगह पर फेंके ताकि कूड़ा गाड़ी जब आती है तो उसको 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 उठा करके ले जाए। अपने घर को साफ रखें, अपने मोहल्ले को साफ रखें और बी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, जिम्मेदार व्यक्ति हम बने, नागरिक बने, है ना? तभी तो हम अपने देश की सेवा एक तरह से कर सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ इससे भी ज्यादा खतरनाक कूड़ा है, वो है पाप। पाप का कूड़ा, बुरे विचार, मंशा, मस्तिष्क, हमारी मानसिकता क्या है, कहीं उसमें उल्टी सीधी चीजें तो नहीं भरी हैं? अगर भरी हैं उसको निकाल फेंकना है, प्रभु से प्रार्थना करना है, प्रभु तो मेरी अगुवाई कर कि मैं इन कूड़ा करकट को पाल पालतू बना के ना रखूं, लेकिन उसको प्रभु के वचन से भरना है। अपने मस्तिष्क को क्या भरा है दिमाग में? अभी अगर आपसे मैं पूछूं आपके दिमाग में क्या भरा है तो आपका क्या जवाब होगा? ये तो भाई आप ही जानेंगे या मैं ही पता पड़ेगा मेरे अपने बारे में। सो आइए हम परमेश्वर के वचन से अपने दिमाग को भरे, उस पर मनन करें, हाँ, उसके अनुसार चलें, तो परमेश्वर क्या करेगा? हमें पवित्र बनाएगा, प्रभु यीशु मसीह के समान बनाएगा उसका वचन। हाँ, तभी तो बात होती है। और हमने देखा कि किस प्रकार से जो पौलुस है वो जो भी उसकी जो मतलब अच्छी बात है उसके जीवन में, उसको बोल रहा है ये कूड़ा करकट है यार, मैं इसको क्या करूंगा ले जा करके, मैं स्वर्ग तो ले जा नहीं सकता। भैया मैं प्रभु यीशु मसीह को पहचानना मांगता हूँ और प्रभु यीशु मसीह के दुख को पहचानना मांगता हूँ, उसके अनुसार चलना मांगता हूँ। क्या आपका और मेरा यही लक्ष्य है? आइए हम परमेश्वर के वचन में भरे रहे, आइए हम परमेश्वर के प्रेम में भरे रहे, आइए हम प्रभु यीशु मसीह के जीवन से भरे रहे हम, आइए हम पवित्र आत्मा से भरे रहे हम। तब तो बात बनती है साहब, तभी तो विश्वासी का क्या बोलते हैं ना, जयवंत जीवन जिसे हम कहते हैं, वो बहुत बढ़ा रहेगा और हम दूसरों के लिए आशीष का कारण भी बन सकते हैं। सो आइए कूड़ा करकट फेंक करके वचन को अपने दिल, दिमाग, व्यक्तित्व में भर लें।